नमस्कार दोस्तो पपीता एक पीले रंग का फल विटामिन A और B के गुनों से बरपूर है इसका उप्योग खाने के साथ साथ तवचा की केर के लिए भी किया जाता है कच्चे पपीते से सबजी टिक्की बनाई जाती है बलकि पका पपीता फल के रूप में खाय जाता है साथ ही इसका उप्योग जूस जैली जैम बनाने के लिए भी किया जाता है कई लोग पपीते को फेस पैक के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं यू तो हवाइन और मैकसिकन पपीते बहुत प्रसिद्ध हैं परन्तु बारत के पपीते खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं अलग-अलग किसमों के पपीतों का स्वाद भी अलग-अलग ही होता ह पपीता स्वास्त के लिए बहुत ही लाबदायक है सो ग्राम पपीते में एक से दो ग्राम प्रोटीन 98 कैलोरी, 70 मिली ग्राम आरन तथा रेशे से बरपूर मात्रा में होते हैं पपीता पेट के लिए अत्यन्त लाबदायक है ये खाना पचाने में भी मदद करता है परंतु इसे ताजा खाना ही ज़्यादा उपयोगी है ये पेट से तूटने के पशचात ज़्यादा दिनों तक फ्रेश नहीं रहता इसलिए इसे जल्दी यूज कर लेना चाहिए पपीते का फल इसकी पत्तियों के नीचे लगता है अगर कोई व्यक्ति पपीते का पेड़ लगाता है तो वह पेड़ जल्दी ही दो से तीन साल में फल देने लायक हो जाता है पपीते का उपयोग जैम या जैली बनाने में भी किया जाता है अगर किसी व्यक्ति को पी लिया होता है तो पपीता बहुत ही फाइदेमंद है पपीते में पपेन नामक पदार्थ होता है जो बोजन को पचाने में सहायक होता है पपीता साल में 12 महीने मिलता है ये फल तथा सबजी दोनों के रूप में उपयोगी है चहरे को सुन्दर बनाने के लिए भी इसका उप्योग किया जाता है पपीते को चहरे पर लगाने से चहरे पर मुहासे नहीं होते तथा ये चहरे की जाईयों को भी कम करता है पपीते का उप्योग गई लोग प्राक्रतिक बलीच के रूप में भी करते है पपीता बवसी रोग में भी फायदे मन्द है पपीता खाने से कब्स नहीं होती तो बवसी रोग में भी लाब मिलता है पपीता आँख के लिए भी खितकारी होता है इसमें विटामिन ए प्रचूर मात्रा में होता है जिसे रातोंदी नामक रोग नहीं होता साथ ही साथ आँखों की रोशने भी बढ़ती है डाइटिंग कर रहे व्यक्टियों के लिए तो पपीता रामबान है के लोग जो डाइटिंग कर रहे हैं वह पपीते को अपने खाने में शामिल करते हैं पपीता दांतों के लिए भी फाइदेमध होता है अगर दांतों में से खोन आता है तो पपीता उसे भी उसमें भी लापकारी है पीले रंग कफल पपीते का गुदा पेट की परिशानी जैसे कब्ज अपच को दूर करता है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो हमें लाइक और सबस्क्राइब करना ना भूलें दन्यवाद